आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं नवनीत चौबे। पहले एक अपील, देश भर में 18 वर्ष से अधिक आयु वर्ग के लिए सरकारी केंद्रों में निशुल्क कोविड टीकाकरण अभियान जारी है। युवाओं से आग्रह है कि टीका ज़रूर लगवाएँ और अन्य लोगों को भी इसके लिए प्रोत्साहित करें। जब तक आवश्यक ना हो, घर से बाहर ना निकलें और सुरक्षा के तीन सरल उपायों का पालन करें। मास्क लगाएँ, दो गज की सुरक्षित दूरी बनाए रखें, हाथ और चेहरा साफ़ रखें। कोविड संबंधी जानकारी और मार्गदर्शन के लिए राष्ट्रीय हेल्पलाइन नंबर शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छः और एक शून्य सात पाँच पर संपर्क करें। अब इस बुलेटिन के समाचार, सबसे पहले मुख्य समाचार। केंद्रीय कृषि मंत्री ने राज्यों से कृषि अवसंरचना कोष का लाभ उठाने का आग्रह किया। देश में अभी तक 70 करोड़ से अधिक कोविड रोधी टीके लगाए गए। निशुल्क अनाज वितरण के लिए प्रदेश में कल मनाया गया अन्न उत्सव और प्रदेश में बाँस आधारित उद्योग लगाने के लिए 30 सितंबर तक प्रस्ताव बुलाए गए। अब समाचार विस्तार से। केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने राज्यों से कृषि अवसंरचना कोष का लाभ उठाने को कहा है, ताकि ऐसे छोटे और सीमांत किसान लाभान्वित हो सकें जिनके पास गोदाम और कोल्ड स्टोरेज की सुविधा नहीं है। कृषि मंत्रालय की पहलों और योजनाओं पर मुख्यमंत्रियों के सम्मेलन में श्री तोमर ने कहा कि बुनियादी निवेश को बढ़ावा देने के लिए कृषि अवसंरचना कोष की स्थापना की गई है। देश ने 70 करोड़ से अधिक कोविड रोधी टीके लगाकर कल महत्वपूर्ण उपलब्धि हासिल की। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि चौवन करोड़ से अधिक लोगों को पहला टीका, जबकि 16 करोड़ लोगों को कोविड रोधी टीके की दूसरी डोज दी गई है। कल शाम सात बजे तक सड़सठ लाख लोगों को कोविड रोधी टीका लगाया गया। स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने 70 करोड़ टीके लगाने के लक्ष्य को हासिल करने के लिए पूरे देश और स्वास्थ्य कर्मियों को बधाई दी है। उन्होंने कहा कि केवल तेरह दिनों में 10 करोड़ से अधिक कोविड रोधी टीके लगाए गए। टीकाकरण का नया चरण इस वर्ष 21 जून से शुरू हुआ था। राज्यपाल मंगूभाई पटेल ने कहा है कि अनुसूचित जाति जनजाति वर्ग में जागरूकता बढ़ाने के प्रयास ज़रूरी हैं। राजभवन में कल अनुसूचित जाति एवं जनजातियों के संबंध में आयोजित बैठक में उन्होंने कहा कि सरकार की कल्याणकारी योजनाओं के संबंध में ग्राम सभाओं में जानकारी दी जाए। राज्यपाल ने इन वर्गों की मूलभूत आवश्यकताओं पर विशेष ध्यान देने, युवाओं के कौशल उन्नयन, रोज़गार की जरूरतों के अनुसार प्रशिक्षण और नौकरियों में प्राथमिकता पर ज़ोर दिया।
मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि कोरोना की दूसरी लहर में स्वास्थ्य सेवाओं की बुनियादी जरूरतों में दिखी कमियों को प्राथमिकता के आधार पर दूर किया जा रहा है। इन कमियों में सबसे महत्वपूर्ण थी मेडिकल ऑक्सीजन। इसे ध्यान में रखकर राज्य में ऑक्सीजन प्लांट्स लगाने का कार्य युद्ध स्तर पर किया गया। अब प्रदेश में स्थापित किए जा रहे 190 ऑक्सीजन प्लांट में से 88 प्लांट कार्यशील हो गए हैं। इन 88 प्लांट्स की ऑक्सीजन क्षमता पैंतालीस हज़ार आठ सौ नब्बे लीटर प्रति मिनट है। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने बताया कि प्रदेश की स्वास्थ्य संस्थाओं में ऑक्सीजन प्लांट लग जाने से रोगियों को अब बिना विलंब ऑक्सीजन उपलब्ध हो सकेगी। आज़ादी के अमृत महोत्सव के अवसर पर आकाशवाणी भोपाल का प्रादेशिक समाचार एकांश अपने श्रोताओं के लिए एक क्विज यानी प्रश्नोत्तरी प्रतियोगिता चला रहा है। इसमें मध्य प्रदेश में स्वतंत्रता संग्राम, स्वतंत्रता सेनानियों, प्रदेश के इतिहास, भूगोल, पर्यटन स्थलों और प्रदेश की अन्य घटनाओं से संबंधित एक प्रश्न हर बुधवार पूछा जा रहा है। हम अपने श्रोताओं को याद दिला दें कि आज बुधवार है और आज शाम सात बजे के प्रादेशिक समाचारों में स्वतंत्रता संग्राम पर आधारित एक प्रश्न पूछा जाएगा। श्रोता इस प्रश्न का उत्तर हमारे ईमेल आकाशवाणी समाचार quiz at the rate Gmail dot com या हमारे व्हाट्सएप नंबर नौ पाँच आठ नौ नौ चार तीन तीन पाँच शून्य पर दे सकते हैं। उत्तर के साथ प्रश्न का क्रमांक, अपना नाम, पूरा पता, मोबाइल नंबर और अपना एक फ़ोटो ज़रूर भेजें। सही उत्तर देने वाले श्रोताओं में से भाग्यशाली विजेता का नाम अगले दिन गुरुवार शाम सात बजे प्रसारित होने वाले समाचारों में घोषित किया जाएगा। इसके साथ ही विजेता का नाम और फ़ोटो आकाशवाणी समाचार के सोशल मीडिया हैंडल्स पर भी साझा किया जाएगा। अब समाचारों में वक्त है एक ब्रेक का।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएँ, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुँह साफ रखें।
ब्रेक के बाद समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। प्रदेश में कल अन्न उत्सव मनाया गया। इस दौरान सभी जिलों में पात्र लोगों को निशुल्क राशन का वितरण किया गया। खाद्य नागरिक आपूर्ति मंत्री बिसाहूलाल सिंह ने अनूपपुर ज़िले के पसान में आयोजित कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा कि यह गरीबों का उत्सव है। उन्होंने बताया कि प्रदेश में प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के अंतर्गत लगभग चार करोड़ नब्बे लाख लोगों को निशुल्क खाद्यान्न का वितरण किया जा रहा है। भोपाल ज़िले के प्रभारी मंत्री भूपेंद्र सिंह की उपस्थिति में भोपाल के शिवाजीनगर स्थित उचित मूल्य की दुकान पर अन्न महोत्सव में हितग्राहियों को राशन वितरित किया गया। रायसेन ज़िले में स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर प्रभुराम चौधरी द्वारा पात्र हितग्राहियों को खाद्यान्न वितरित किया गया। शिवपुरी, गुना, अशोकनगर, सतना, सीधी और प्रदेश के अन्य जिलों से भी अन्न उत्सव का आयोजन करने के समाचार मिले हैं।
प्रदेश के विभिन्न क्षेत्रों में बाँस उद्योग स्थापित करने के लिए इस वर्ष दो करोड़ सतहत्तर लाख पचास हज़ार रुपए के अनुदान का प्रावधान किया गया है। राज्य बाँस मिशन द्वारा निजी क्षेत्रों में इच्छुक हितग्राहियों से 30 सितंबर 2021 तक प्रस्ताव बुलाए गए हैं। बाँस उद्योग लगाने के लिए 10 कार्यक्षेत्र चिन्हित किए गए हैं। गत वित्तीय वर्ष में निजी क्षेत्रों के हितग्राहियों को 16 इकाइयों की मंजूरी दी जाकर दो करोड़ तीन लाख रुपए का अनुदान उपलब्ध कराया गया। उज्जैन स्थित महाकालेश्वर मंदिर में 11 सितंबर से आम श्रद्धालुओं को भस्म आरती के दर्शन हो सकेंगे। इसके लिए कल से ऑनलाइन पोर्टल खोल दिया गया है। मंदिर में भस्म आरती के दौरान करीब 2000 श्रद्धालु उपस्थित रह सकते हैं। कोविड दिशा निर्देशों के अनुसार फ़िलहाल 50 प्रतिशत यानी 1000 श्रद्धालुओं को दर्शन करवाए जाएँगे। मंदिर के सहायक प्रशासक मूलचंद जूनवाल ने बताया कि दर्शन के लिए 100 और 200 रुपये शुल्क लिया जाएगा। प्रदेश के बस ऑपरेटर्स ने कल परिवहन एवं राजस्व मंत्री श्री गोविंद सिंह राजपूत से मुलाकात की और उन्हें अपनी मांगों से अवगत कराया। बस ऑपरेटर्स का कहना है कि कोरोना काल में बसों का संचालन प्रभावित रहने से बसों का छह माह का टैक्स माफ़ किया जाए, साथ ही फार्म के पर नॉन यूज़ फ़ीस सौ रुपये करने एवं डीजल की कीमत में निरंतर वृद्धि के कारण किराए में वृद्धि करने जैसी मांगें शामिल है। परिवहन मंत्री ने कहा कि वे बस ऑपरेटर्स की मांगों के संबंध में शीघ्र ही मुख्यमंत्री से चर्चा कर उनका निराकरण करेंगे। अब कुछ समाचार संक्षेप में। मध्य प्रदेश हाईकोर्ट ने कोरोना की तीसरी लहर से निपटने के इंतजामों राज्य शासन को ब्यौरा पेश करने के लिए 22 सितंबर तक का समय दिया है। खरगोन के बिस्ठान में एक आदिवासी युवक की जेल में मृत्यु के मामले में आई प्रारंभिक पीएम की जाँच रिपोर्ट में युवक की मृत्यु का कारण मारपीट को नहीं पाया गया है। खंडवा में आज जल जीवन मिशन अंतर्गत एक समीक्षा बैठक आयोजित की गई। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। केंद्रीय कृषि मंत्री ने राज्यों से कृषि अवसंरचना कोष का लाभ उठाने का आग्रह किया। देश में अभी तक 70 करोड़ से अधिक कोविड रोधी टीके लगाए गए। निशुल्क अनाज वितरण के लिए प्रदेश में कल मनाया गया अन्न उत्सव और प्रदेश में बाँस आधारित उद्योग लगाने के लिए 30 सितंबर तक प्रस्ताव बुलाए गए। इस बुलेटिन के अंत में एक अपील, हमेशा ध्यान रखें, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है ज़रूरी। नमस्कार।